कोई भी Film डायरेक्टर और प्रोड्यूसर के बिना बन ही नहीं सकती। एक Film बनाने में इन दोनों की अहम भूमिका होती है। आज इस वीडियो में डायरेक्टर और प्रोड्यूसर में क्या अंतर होता है ये जान लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं अथर्व शेंडे और आप देख रहे हैं Gyantime. Film producer यानी Film बनाने के लिए जितना भी पैसा लगता है वो देने वाला व्यक्ति, फिर चाहे उसे Film के बारे में ज्ञान हो या ना हो। एक तरीके से ये आदमी फाइनेंसर या फिर इन्वेस्टर कहलाता है। इन्वेस्टमेंट यानी वह जोखिम तो होती है। अगर वो Film चलती है तो सबसे ज्यादा मुनाफा प्रोड्यूसर का ही होता है, लेकिन अगर वो मूवी फ्लॉप होती है तो सबसे ज्यादा घाटा भी प्रोड्यूसर का ही होता है। दोस्तों, Film चलना या ना चलना ये पूरे तरीके से डायरेक्टर के हाथ में होता है। दोस्तों, डायरेक्टर उसके सारे सहकारियों को लेकर Film को दिशा देने का काम करता है, इसीलिए उसे डायरेक्टर कहा जाता है। अगर एक Film को हम जहाज मानते हैं तो उस जहाज का कैप्टन डायरेक्टर होता है। कोई भी Film शूट करने से पहले ही डायरेक्टर के माइंड में तैयार होती है। कभी-कभी बड़े डायरेक्टर खुद ही अपने Film के प्रोड्यूसर होते हैं, यानी Film के लिए जरूरी पैसा वो खुद ही लगाते हैं। सीधी भाषा में समझे तो डायरेक्टर यानी वो जो Film की क्रिएटिव साइड हैंडल करता है और प्रोड्यूसर यानी वो जो Film की फाइनेंशियल साइड हैंडल करता है। आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक मिलाए रखिए Gyantime से हाथ। धन्यवाद।